अब बात एक ऐसी खबर की जो सरकार के दावों को झुठलाती है, उनको आईना दिखाती है, जो तेज तरक्की की बात करते हैं, अर्थव्यवस्था को मजबूत करने की बात करते हैं, जो कहते हैं कि उत्तर प्रदेश बहुत आगे बढ़ गया है, वो ये देखें कि अर्थव्यवस्था के मामले में जब हम उत्तर प्रदेश को भारत के अग्रणी राज्यों में ले जाने का दावा कर रहे हैं, ऐसे वक्त में उत्तर प्रदेश के एक विभाग में कई सौ कर्मचारियों को कई महीनों से वेतन नहीं मिल पा रहा है। बिना वेतन के वो नौकरी कर रहे हैं। ये खबर सरकारी तंत्र के उन दावों के लिए आईने की तरह है जो उनको सच्चाई दिखाएगी। यूपी के जो तेज रफ्तार जिंदगी की बात करते हैं, वो ये जान लें कि यूपी के महिला कल्याण विभाग में जो बाल संरक्षण गृह हैं, जिन्हें हम बच्चों की जेल कहते हैं, वहां पर कर्मचारियों को आठ आठ महीने से तनख्वाह नहीं मिली है। पहले आप इस डिटेल को जानिए कि उत्तर प्रदेश में करीब चौवन बाल सुधार गृह हैं। यहाँ पर करीब 300 कर्मचारी काम करते हैं, जिनमें अधीक्षक और केयर टेकर के पद हैं। इन बाल सुधार गृहों में कई ऐसे हैं राज्य में जहां आठ आठ महीने हो गया, वहां कर्मचारियों को वेतन नहीं मिला है। वेतन नहीं मिल रहा है। मंत्री हैं बेबी रानी मौर्य, तो वेतन का क्या होगा, कर्मचारी का घर कैसे चलेगा? प्रमुख सचिव हैं बीना कुमारी मीना, जिनके घर में वेतन नहीं आ रहा आठ महीने से, उनके बच्चों की स्कूल की फीस कैसे जाएगी, उनके घर का राशन कैसे आएगा, वो इस जाड़े में अपने बच्चों के लिए गर्म कपड़े खरीद पाएंगे कि नहीं खरीद पाएंगे? ये सब परेशानियों को सुनने वाला कोई नहीं है। लखनऊ में कुछ बाल संरक्षण गृहों में दो तीन महीने की तनख्वाह मिल गई, तीन तीन चार चार महीने का बैकलॉग है। कानपुर में भी ऐसे बैकलॉग है छः छः महीने का। कर्मचारी लोगों से उधार ले रहे हैं। मंत्री, प्रमुख सचिव, इनके सुख सुविधा में कोई कमी नहीं आएगी, न गाड़ी में, न लाव लश्कर में, न खर्चा खुराक में। लेकिन कर्मचारी छः महीना, आठ महीना, पाँच महीना इनको तनख्वाहें नहीं मिले। यहाँ गाड़ी, बंगला, नौकर चाकर, सुख सुविधा में लाखों रुपया खर्च हो रहा है और कर्मचारी जिम्मेदारी की ड्यूटी निभा रहे हैं। एक तरह से न्यायालय के आदेश पर वो काम करते हैं। बाल संरक्षण गृह में वो बच्चे रखे जाते हैं जो नाबालिग होते हैं और जिनका किसी अपराध में नाम आ जाता है, वो विचाराधीन के तौर पर होते हैं। उनकी बहुत बड़ी रखवाली की इनके ऊपर जिम्मेदारी है, लेकिन जिसके ऊपर जिम्मेदारी है वो खुद ही भूखा प्यासा बैठा है। तो जो हकीकत है वो भी ये लोग देख लें जो अर्थव्यवस्था को ज़मीन से आसमान पर पहुंचा रहे हैं। उस अर्थव्यवस्था का क्या फ़ायदा जब कर्मचारियों को महीने पर समय से वेतन न मिले, जब उनके बच्चे स्कूल की समय से फीस न दे पाएँ, घर में समय से राशन न आ पाए।
लोग जो आंकड़ों की बाजीगरी करते हैं, ऐसे मिनिस्टर, ऐसे प्रमुख सचिव, उनका दिल कब पसीजेगा, उनको दूसरों का दर्द कब महसूस होगा? इस खबर से अगर वो जाग सकते हैं तो जागें और समझें। मंत्री में शायद इतना साहस नहीं है कि वो सरकार के सामने मुद्दे उठाएं, और अफसर अपनी मनमानियों के चलते विख्यात हो चुके हैं। तो मंत्री और प्रमुख सचिवों के बीच जहां तालमेल नहीं है, वहां पर सरकार भी कोई निर्णय नहीं ले पाती या उसके सामने ऐसे मामले नहीं पहुंच पाते। तो आप देखिए कि किस तरह से तरक्की, सरकारी दावे और खुशहाली की बातें जो की जाती हैं, ये सब खबरें उनको आईना दिखाती हैं, झूठ से पर्दा उठाती हैं, सच्चाई सबके सामने लेकर आती हैं। हम उम्मीद करें कि शायद इसी खबर से इन 300 कर्मचारियों को सरकार वेतन दे दे और उनके घर परिवार की खुशहाली लौट आए। बहरहाल पावर सेंटर में इतना ही, लेकिन जाते जाते आज हमारे बीच मुनव्वर राना, जो देश के प्रसिद्ध शायर हैं, वो नहीं रहे। उनके जाने पर बहुत सारे साहित्य जगत के लोगों को दुख है। मैं बहुत सारी उनकी गज़लें, शायरी आपको पढ़ता और सुनाता रहता हूँ। आज उन्हीं की कुछ लाइनों के साथ हम समापन करेंगे, क्योंकि वो समाज पर बेबाक लिखते हैं, हर व्यवस्था पर लिखते हैं, उनके व्यंग सीधे होते हैं और उनकी लेखनी लोगों के दिलों में उतर जाती थी। तो सुनिएगा कि अजब दुनिया है, ना शायर यहाँ पर सर उठाते हैं और जो शायर हैं वो महफिलों में दरी चादर उठाते हैं। तुम्हारे शहर में मैयत को भी सब कांधा नहीं देते, हमारे गांव में तो छप्पर भी सब मिलकर उठाते हैं। और गज़ल, हम तेरे आशिक हैं मगर इस पेट की खातिर, कलम किस पर उठाना था, कलम किस पर उठाते हैं। नमस्कार।